Hey guys, welcome to our channel. आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। तो guys, SBI PO prelims exam दो दिन का एग्जाम खत्म हो चुका है 20 और 21 तारीख को। Safe Attempt की बात करेंगे इस वीडियो में और सेल्फ गिवन एग्जाम एनालिसिस की बात करेंगे कि एक्चुअल में जो लेवल टफ आ रहा है या एग्जाम का लेवल क्या रह रहा है, तो सारी चीज़ें इस वीडियो में करने वाले हैं अपने। और आगे IBPS PO का जिनका एग्जाम है, IBPS clerical का एग्जाम है, इस एग्जाम से बहुत हेल्प उन लोगों को मिलने वाली है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे सीखने को मिलेगी। Safe Attempt की बात अपने करेंगे इस वीडियो में। पहले अपने देख लेते हैं कि सेल्फ गिवन एग्जाम एनालिसिस के अंदर क्या एक्चुअल के अंदर एग्जाम के अंदर चल क्या रहा है। देखिए, एग्जाम की अगर बात करें, 20 तारीख को फर्स्ट शिफ्ट के एग्जाम की अगर बात करें तो वो एग्जाम था हमारा, तो उसकी अगर हम बात कर लेते हैं तो उसमें क्या था कि जो अपना English लैंग्वेज की अगर बात करते हैं, सबसे पहले जो अपनी English लैंग्वेज थी, तो English लैंग्वेज के अंदर क्या था, English लैंग्वेज उस शिफ्ट की बात करें, फर्स्ट शिफ्ट की बात करें जो स्टार्ट हुई थी SBI PO की, उसमें जो मॉडरेट लेवल था English का देखा गया था। उस शिफ्ट के अंदर जो English में अटैम्प्ट थे वो मैक्सिमम अटैम्प्ट आप लोग मान के चलो 18 तक ही एक अच्छे अटैम्प्ट थे, क्योंकि मॉडरेट English उसके अंदर थी, ईजी नहीं था, क्योंकि वोकेब के वर्ड उसमें डाले गए थे, इसलिए जो एवरेज स्टूडेंट है उसके लिए वो English तो टफ थी, पर जो अच्छी खासी जिनकी English है, जिनको English के अंदर अच्छा नॉलेज है, उनके लिए वो एग्जाम कहीं ना कहीं मॉडरेट एग्जाम था। तो ईजी उसको कहीं से भी नहीं, नहीं बोल सकते, अपने मॉडरेट एग्जाम बोल सकते हैं। उसके अंदर एक आरसी था जो थोड़ा ईजी, उसमें से कुछ क्वेश्चन आप लोग इजीली कर सकते थे, कुछ आप लोगों के लिए मॉडरेट थे। उसके अलावा आपका वर्ड स्वैपिंग का क्वेश्चन था, फिलर के क्वेश्चन थे आप लोगों के, एरे डिटेक्शन के क्वेश्चन थे, रीअरेंजमेंट के आप लोगों के क्वेश्चन वहाँ पे देखने को मिले थे। तो इस हिसाब से English थोड़ा सा मॉडरेट वहाँ पे था। इसके बाद अगर बात करें सेकंड की, तो क्वांट था सेकंड पे। क्वांट के अंदर देखने को मिला है कि दो और तीन डीआई वहाँ पे पूछे गए। दो डीआई आपके पूछे गए थे, एक इसमें आपका बार ग्राफ था, दूसरा आपका उसमें परसेंटेज बेस्ड डीआई था, इसके बाद एक डी आपका कैसलेट पूछा गया था। ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग था कैसलेट, क्योंकि उसमें टाइम लगता था कैलकुलेशन करने में, और 20 मिनट आप लोगों को पता है कि यहाँ पे फिक्स होता है टाइम, तो टाइम इतना रहता नहीं है। इसके अलावा दो डीआई थे, ये डीआई आप लोग मान के चलो कि इनमें डेटा जो वो कैलकुलेट करना था, पर इतना हार्ड नहीं था। आप अगर आपकी कैलकुलेशन फास्ट है तो आप इस डेटा को ईजिली जो है वो क्रैक कर सकते थे। इसमें एक डीआई था आपका ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन पे, वो डीआई ईजी था क्योंकि वो बार ग्राफ, बार ग्राफ के फॉर्मेट में था और दोनों का डेटा आप लोगों को इस तरह से दिया हुआ था, तो उसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं थी। एक जो परसेंटेज बेस्ड डीआई था उसमें आप लोगों को क्या था, टोटल आप लोगों को दिया हुआ था, एक का उसमें परसेंटेज आप लोगों को दे दिया था, और जो आप लोगों को इसमें शायद एक लैपटॉप था और दो एलिमेंट्स और थे, एक एलिमेंट का परसेंटेज दे दिया था, एक की संख्या दे दी थी, टोटल आपको दे दिया था, और जो तीसरा एलिमेंट था रेफ्रिजरेटर था शायद, तो उसको आप लोगों को निकालना था। तो ये डीआई था एक्चुअल में। इसके बाद पांच आप लोगों की नंबर सीरीज ईजी वाली थी, उसमें से एक नंबर सीरीज थोड़ा सा टिपिकल था, मिसिंग नंबर सीरीज थी। उसके बाद आप लोगों के क्वाड्रेटिक इक्वेशन के क्वेश्चन एकदम ईजी थे। अर्थमेटिक के क्वेश्चन मानते हैं कि दस क्वेश्चन थे, वो थोड़े से मॉडरेट थे, यानी उनमें बनाने में थोड़ा सा टाइम आप लोगों को लग जाता। एक मिनट अगर आप लोग देते तो अर्थमेटिक का क्वेश्चन इजीली बन जाता, पर एक मिनट अगर आप लोग देते उधर डीआई भी करने थे, तो इस मिला के अगर बीस मिनट के अंदर बात करें तो मॉडरेट कह सकते हैं उसको भी अपने जो अर्थमेटिक के क्वेश्चन थे। इसके बाद रीजनिंग सेक्शन पे आते हैं। रीजनिंग सेक्शन की बात करें तो reasoning section easy to moderate था, क्योंकि रीजनिंग के अंदर जिनकी पजल में अच्छी प्रैक्टिस है उनके लिए तो ईजी एग्जाम था, जिनको पजल में प्रैक्टिस नहीं थी उनके लिए थोड़ा सा टफ बन गया, क्योंकि उसमें एक सर्कुलर बेस्ड पजल था, उसमें सिर्फ सिक्स ही लोग थे, सर्कुलर बेस्ड पजल में सिक्स ही लोग थे, पर डबल वेरिएबल होने की वजह से उस पजल में तीन पॉसिबिलिटीज बनाने में वो पजल बन रही थी, इसलिए उसको अपने थोड़ा सा मॉडरेट बोल सकते हैं उस पजल को। बाकी उसके अंदर चीज़ें सारी कहीं ना कहीं ईजी थी आप लोगों के लिए। अगर आपकी स्पीड अच्छी है तो आप लोग डेफिनेटली बना के ले जाते रीजनिंग के अंदर thirty five out of thirty five। पर बीस मिनट होने की वजह से और एग्जाम में थोड़ी सी पजल ट्रिकी होने की वजह से मैक्सिमम वहाँ पे अटैम्प्ट जो तीस या बत्तीस अटैम्प्ट स्टूडेंट के रहे हैं। इसके अलावा मैथ्स की बात करें तो उस शिफ्ट की, तो उस शिफ्ट में कहेंगे मैथ्स के अंदर पच्चीस से सताईस अटैम्प्ट स्टूडेंट्स के रहे हैं। और इंग्लिश का आप लोगों को बता दें कि अठारह से बीस आप लोगों के अटैम्प्ट रहे हैं। तो फर्स्ट शिफ्ट की अगर बीस तारीख की बात करें तो कहीं ना कहीं आप लोगों के जो अटैम्प्ट रहे हैं वो सिक्सटी फाइव से सेवेंटी के बीच में रहे हैं, यानी सिक्सटी से सेवेंटी आप लोग मान लो, ये रोल नंबर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, सिक्सटी से सेवेंटी के बीच आप लोगों के अटैम्प्ट कहीं ना कहीं रहे हैं। अब अटैम्प्ट बढ़ कैसे हैं स्टूडेंट के, ये भी देख लो कि सेवेंटी प्लस जो जा रहे हैं वो रियल अटैम्प्ट है क्या, उनसे क्या हमारी कट ऑफ पे फर्क पड़ेगा। देखिए अटैम्प्ट वहाँ पे बढ़ रहे हैं जब इंग्लिश में अगर कोई स्टूडेंट तीस में से तीस करके आ रहा है, अब उसको श्योरिटी नहीं है कि मेरे कितने सही है, कितनी मेरी एक्यूरेसी है उसमें, क्योंकि थर्टी आउट ऑफ थर्टी करेगा तो वहाँ पे उनकी श्योरिटी तो रहेगी नहीं कि कितनी एक्यूरेसी है। अगर आप लोग दस क्वेश्चन इंग्लिश के अंदर बना के आ रहे हो, आप लोगों को जो क्वेश्चन आते हैं वही बना के आ रहे हो इंग्लिश के अंदर, तो तो आप लोगों की श्योरिटी है कि मेरे अटैम्प्ट इतने जा रहे हैं। अब तीस में से तीस आप लोग को पता है कि इंग्लिश थोड़ा सा वहाँ पे मॉडरेट आया, तो तीस में से तीस करना तो पॉसिबल है नहीं। अब तीस में से तीस में कर रहे हैं तो उसकी वजह से उनके मार्क्स भी कम आएंगे, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन यहाँ पे तगड़ा लगने वाला है। तो मार्क्स अगर कम आएंगे तो कट ऑफ डाउन चली जाएगी। तो यहाँ पे सेवेंटी प्लस वाले तो बहुत कम स्टूडेंट है। दो दिनों की अगर प्रेडिक्शन की बात करें तो भी बहुत कम स्टूडेंट है सेवेंटी वाले तो। तो सेफ अटैम्प्ट आप लोगों को क्या रहना चाहिए, सेफ अटैम्प्ट आप लोगों को रहना चाहिए sixty five plus, sixty five plus और सेवेंटी आप लोग मान लो सेवेंटी फाइव, मैक्सिमम सेवेंटी फाइव तक अगर आप लोग जा रहे हो, सिक्सटी से लेकर सेवेंटी फाइव के बीच में अगर आप लोगों को अटैम्प्ट रहे हैं तो बेहतरीन रहे आप लोगों को सेफ अटैम्प्ट यहाँ तक ही आपके रहने चाहिए, क्योंकि इससे ज़्यादा करोगे तो फिर उसमें आप लोगों को डेफिनेटली एजम्पशन वाला आप लोग खेल खेलोगे, तो एजम्पशन वाला खेल खेलोगे तो वहाँ पे आप लोगों को बताइए कि श्योरिटी नहीं रहती कि कितना हमारा एक्यूरेसी रहेगा कितना नहीं रहेगा। तो जिनकी प्रिपरेशन अच्छी है उनके लिए सिक्सटी से सेवेंटी फाइव के बीच अगर आप लोग अटैम्प्ट रहे हैं तो अपडेट जो आप लोगों के अटैम्प्ट है वो अच्छे अटैम्प्ट है, क्योंकि यहाँ पे जो एग्जाम के क्वालिफाई होने के चांसेस है वो बढ़ जाते हैं इन अटैम्प्ट्स के बीच में अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी है। तो ये आप लोगों का एस बी पी ओ का डेफिनेटली जो सेल्फ एग्जाम एनालिसिस मैंने बताया आप लोगों को। अब I B P S P O के लिए आप लोगों को क्या करना है, क्योंकि ये एग्जाम अब जिन्होंने दिया है उनको पता है कि एग्जाम के अंदर क्या चल रहा है। तो I B P S P O के लिए यही रहेगा कि आप लोग डेली बेस पे दो या तीन मॉक टेस्ट बनाओ I B P S P O के, I B P S clerical के, क्योंकि दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है डेट में। बारह तारीख को शायद उसका एग्जाम है और चार तारीख को I B P S P O का एग्जाम है। तो डेफिनेटली आप दिन में दो या तीन मॉक टेस्ट जो प्रीलिम्स लेवल के बनाओ। अब सिर्फ बनाना ही नहीं है, इनका फुली एनालिसिस भी आप लोगों को करना है कि जो चीज़ें नहीं बन रही है बीस मिनट के अंदर, जो चीज़ें डिफिकल्ट रह रही है, जो अपने को नहीं आ रही हैं चीज़ें, वो अभी आप लोग सुधार सकते हो इन दिनों में। क्योंकि जब एग्जाम से एक या दो दिन पहले आप लोग पूछते हो तो उस टाइम पे आप लास्ट मिनट टिप्स में ये चीज़ें नहीं होती, ये चीज़ें अभी कर सकते हो आप लोग। अगर आपका कोई टॉपिक एस बी पी ओ में वीक रहा है, S B P O PRELIMS से आप लोगों से जो क्वेश्चन नहीं बने हैं वो क्वेश्चन आप अभी बना के देखो कि वो क्वेश्चन क्यों नहीं बने, उस टॉपिक में क्या दिक्कत आ रही है, एग्जाम में किस लेवल का क्वेश्चन पूछा गया था और हमारी प्रिपरेशन उस टॉपिक के लिए किस किस लेवल की प्रिपरेशन है। क्योंकि ये तो जिन्होंने SBI PO दिया तो रियल एग्जाम दिया तो उनको डेफिनेटली पता है कि हमारे प्रिपरेशन किस लेवल की और वहाँ पे क्वेश्चन किस लेवल का आया, तो उनको क्वेश्चन भी याद होगा कि हमने क्वेश्चन बनाया, हमसे बना नहीं, तो वो क्वेश्चन क्यों नहीं बना, उसकी दिक्कत क्या आ रही है। IBPS PO में सेम यही चीज़ें आने वाली है। IBPS क्लरिकल में लेवल थोड़ा सा नीचे रहेगा इससे, पर चीज़ें वही आएगी। अर्थमेटिक के क्वेश्चन वही आएंगे, डीआई आपका वही आएगा, नंबर सीरीज आपके वही आएगी, पजल्स आपके वही आएंगे, इंग्लिश का लेवल भी थोड़ा सा नीचे रहेगा पर इंग्लिश सेम वही रहेगी। तो SBI PO जिन्होंने दिया है उनसे सीख ये लेनी चाहिए कि वहाँ पे इतने अपने अटैम्प्ट कम हुए हैं, अगर यहाँ पे किसी पजल में अपने स्टक हुए हैं तो किस टाइप की पजल थी जो हमसे नहीं बनी, तो वो सारी चीज़ें अगर आप लोग एक उनका कैलकुलेशन करके और एनालिसिस करोगे तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा होगा। अगर आप एनालिसिस नहीं करते हो, डायरेक्ट एग्जाम दे के आ जाते हो, उसके बाद IBPS PO दोगे, IBPS clerical दोगे तो फिर वही चीज़ें हो जानी है। इसलिए एनालिसिस फुली कीजिए कि कहाँ कहाँ आपके जो मार्क्स कम रह सकते थे उस एग्जाम में, कहाँ कहाँ आप लोग और ज़्यादा उसमें अटैम्प्ट कर सकते थे, वो चीज़ें क्यों नहीं हुई, तो वो चीज़ें आप लोग खुद ही एनालिसिस कर सकते हो, कोई दूसरा आप लोग उसमें एनालिसिस नहीं करके दे सकता। तो ये चीज़ें आप लोगों को देखनी है इस एग्जाम में। और बाकी SBI PO PRELIMS के कट ऑफ के बारे में हम जल्दी एक वीडियो लेके आने वाले हैं, एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में, क्योंकि डेटा जितना ज़्यादा स्टूडेंट्स का मिलेगा उतना ज़्यादा हम कट ऑफ को प्रेडिक्ट कर पाएंगे, क्योंकि ऑल इंडिया कट ऑफ रहती है ये, इसमें स्टेट वाइज कट ऑफ है नहीं, तो इसलिए पूरी ऑल इंडिया के जितना डेटा हमें मिलेगा उसके बाद हम जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो जल्दी लेके आएंगे। अभी सताईस तारीख को एग्जाम इसका बाकी है, तो सताईस तारीख को डेफिनेटली लेवल मॉडरेट जाने वाला है, तो सताईस तारीख वाले भी ये ध्यान रखें कि लेवल मॉडरेट जाएगा, अब ईजी लेवल नहीं आएगा एग्जाम में, मॉडरेट ही रहेगा। तो आप लोग उस हिसाब से अपनी प्रिपरेशन करो और जितने भी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन आप लोगों को मिल रहे हैं SBI PO PRELIMS के, उन सभी क्वेश्चन को आप लोग बनाओ। जितने ज़्यादा आप लोगों के मॉक्स वगैरह मिल रहे हैं या कोई वीडियोज़ के थ्रू मिल रहे हैं या कोई पीडीएफ के फॉर्मेट में मिल रहे हैं, जहाँ जहाँ से आप लोगों को क्वेश्चन मिल रहे हैं। और ओली बोर्ड की तरफ से एक फ्री मॉक टेस्ट जो आपको memory based mock test SBI PO prelims का वो भी कंडक्ट करवाया जा रहा है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। और एकदम फ्री मॉक टेस्ट है, एग्जाम ओरिएंटेड, और जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछेंगे वही क्वेश्चन उसमें डालेंगे, तो आप लोगों के लिए बहुत फायदेमंद रहेगा IBPS PO, IBPS clerical आने वाले एग्जाम के लिए। तो जरूर उस वीडियो को आप लोग टेस्ट को जरूर बनाइएगा। तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you दोस्तों, have a nice day.